Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी जो भी छात्र BA (1st) semester में है उनके लिए हम लेके आए Political Science का पेपर। Political Science जिसे हम कहते हैं राजनीतिक विज्ञान। तो यहाँ हम देखने वाले हैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, इसको हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहेंगे कि राजधर्म क्या है। राजधर्म की परिभाषा हमसे पूछा है कि राजधर्म होता क्या है, ये हमसे बता दो। राजधर्म की परिभाषा बता दो, ये हमसे पूछा गया है। आप इस क्वेश्चन का आंसर कैसे देंगे कमेंट सेक्शन में बताना। देखो राजधर्म बहुत सिंपल तरीके से आप पढ़ सकते हो, वैसे आपकी डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से याद कर रहे हैं। बस यहां से यहां तक आपको क्या क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, वो आपको बताने वाला हूं। समझ लेना, एक बार में समझ में आ जाएगा। राजधर्म की परिभाषा हमसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि राजधर्म क्या होता है, राजधर्म का अर्थ बताइए। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो आप क्या करेंगे, तो क्या करेंगे, देखो मनु राज्य के राजनीतिक आधार के अंतर्गत राजधर्म का उल्लेख करते हुए कहता है। मनु क्या है, मनु किसी को भी मान सकते हैं, जो शास्त्री होते हैं उनको बोल सकते हैं। उन्होंने राजधर्म का उल्लेख करते हुए कहा है कि राज्य के राजनीतिक आधार के रूप में तीन अंग होते हैं। मतलब कि राज्य के राजनीतिक आधार के रूप में तीन अंग होते हैं। कौन कौन से? एक होता है व्यवस्थिका, दूसरा होता है विधिका, तीसरा होता है न्यायपालिका। ये तीनों पॉइंटों को ध्यान रख लेना, व्यवस्थिका, विधिका और न्यायपालिका। व्यवस्थिक, देखो व्यवस्थिका की बात करें के अंतर्गत क्या होता है, व्यवस्थिका के अंतर्गत मतलब व्यवस्था करना, जहां के अंतर्गत राजा और उनकी मंत्री परिषद शामिल होते हैं, वो होता है व्यवस्थापिका, ठीक है, व्यवस्थापिका होता है। और जिनमें स्थायी नागरिक सेवा प्रदान करते हैं, जो स्थायी नागरिक होते हैं वो सेवाएं प्रदान करते हैं। नागरिकों को उचित सेवा हेतु राजा को, हेतु राजा को मतलब नागरिकों को उचित सेवा हेतु राजा को, जो कि राज्य का प्रमुख है, जो कि राज्य का प्रमुख जैसे कौन है, मुख्यमंत्री हो गया तुम्हारा, ठीक है, और देश का प्रमुख कौन हो गया, पीएम हो गया, मोदी जी हो गए। तो ये चीज विभिन्न गुणों और कर्तव्यों और धर्म से संपन्न होना चाहिए। मतलब उनके अंदर क्या होना है, विभिन्न गुण होना चाहिए, कर्तव्य और धर्म से संपन्न होना चाहिए। और इसे ही मनु ने राजधर्म कहा है, इसी को ही उन्होंने क्या कहा है, राजधर्म कहा है। मैं दोबारा से यहाँ मेंशन करता हूँ, एक बार दोबारा से आपको समझा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। इनका कहने का तात्पर्य ये था, मैं आपको एक बार बता रहा हूँ। उन्होंने बताया कि राज जो बात की जाए राज्य को या राज्य के जो कह सकते हैं राज्य के राजनीतिक आधार पर तीन भागों में डिवाइड किया गया है। एक होता है व्यवस्थापिका, विधायिका और न्यायपालिका। लेकिन हम बात करेंगे किसके बारे में, व्यवस्थापिका के बारे में। तो व्यवस्थापिका क्या होता है इसके बारे में जान लो।
यहाँ सिंपली बोला गया उन लोगों ने कि भैया इसके अंतर्गत राजा और उनकी मंत्री परिषद शामिल होते हैं। जैसे कि राजा है, मुख्यमंत्री हो गया, और मुख्यमंत्री जैसे योगी हो गया, योगी के जो भी आप जानते हो दिनेश है, ये ठीक है, शिक्षा मंत्री वगैरह, ये सब कुछ हो गए, जितने मंत्री हैं, अब ये शामिल होते हैं। अब कह रहा है जिनमें स्थायी नागरिक सेवा प्रदान की जाती है, जिनमें से क्या होता है, जिनमें स्थायी नागरिक सेवा प्रदान की जाती है। अब कह रहा है नागरिक को उचित सेवा हेतु, जो नागरिक होते हैं उनको उचित सेवा हेतु राजा को, मतलब कौन देगा उचित सेवाएं, राजा देगा, जो कि राज्य का प्रमुख है। विभिन्न उनके अंदर क्या होना चाहिए, राज के उनके अंदर क्या होना चाहिए, राजा के अंदर गुण होना चाहिए, विभिन्न गुण होना चाहिए, कर्तव्य होना चाहिए, धर्म होना चाहिए, एक धर्म है उनका ये काम करने का, तो ये संपन्न होना चाहिए। इसे ही मनु ने राजधर्म कहा है। और यहां बोला गया है कौटिल्य के अनुसार, अब कौटिल्य एक नाम के वैज्ञानिक मतलब कोई एक शास्त्री थे, उन्होंने कहा कि राजधर्म का अर्थ उन्होंने अपनी भाषा में बताया कि राज, यहां कह रहा है राज्य की सत्ता का संचालन धर्म के नियम व सिद्धांतों द्वारा किया जाना ही राजधर्म है। उन्होंने कहा, जो कौटिल्य थे उन्होंने अपने अनुसार बताया कि जो राजधर्म का जो परिभाषा बताई, उन्होंने ये कहा कि राज्य की सत्ता का संचालन धर्म के नियमों, मतलब जो धर्म के नियम है उनके आधार पर और सिद्धांतों पर किया जाना ही राजधर्म होता है। तो ये था आज की वीडियो में राजधर्म के बारे में। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद है, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you for watching the video, bye bye.